हलो फ्रेंट्स मैं हूँ प्रियांका और आपका स्वागत है मेरे चैनल प्रिसामिक्स में इस वीडियो में मैं आपके साथ एक नील कमल सूरेक के रिव्यू शेयर करने वाली हूँ और इसको असेंबल करके आपको बताने वाली हूँ यह कैसे असेंबल होता है तो यह देखे क असेंबल करने के लिए बिलकुल गाइड दिया गया है और यह इसका बेस है यह बैक साइट जाएगा और यह फ्रेंट में जहां पर लॉक होगा दूर वह यहां पर है और इसी तरह का सेम इसका टॉप भी है लेकिन जो टॉप है उसके उपर लेबलिंग की गई है नेम बैक पैनल इटैच करने के बाद हम इसतर hello back में अएटकरर लेंगे यह देखे इसका बैक है जो uneven है बैक में है और इवेन है और और यह देखे साइट पैनल है यह इस तरह से समी सर्कल है तो जो समी सर्कल जो मायूत ओपनिंग है वो उपर साइट रहेगी तब हम उसमे अपने रॉट्स एड़ेस्ट करेंगे जो रेक समय दिये गए है फिर दोनों कैबिनेट को मतलब दो फ्लोर में मैंने कैबिनेट लिया है तो इस तरह से दो ब्लॉक्स में रिसीव वाया है मुझे तो इस तरह से देखिए बीच में ब्लॉक्स लगाने के बाद हमारा यह दोनों पैनल अटाच हो गया है और यह डोर अटाच करने के लिए इस तरह से side में दिया गया है, तो इस तरह से door में attach कर लेंगे, आपको दोनों door मिला है, साथ में stickers on manual guide भी है, बिल्कुल images के साथ बहुत अच्छे से इन्होंने show किया है, कि आपको कैसे लगाने है, stickers है, कौन सा left door है, कौन सा right door है, आप easily follow करके आराम से इसको लगा सकते हैं, इ यह जो panel से, अब इसमें हम अपना उपर दोर लगाएंगे, अपर दोर और हमारे यह complete हो जाएगा, इसके पहले यहाँ पे रेक adjust कर रहे हैं, असरे किस facility है कि आप इसमें अगर कुछ long boots वगरा रख रहे हैं, तो आप इसको slide shape में भी लगा सकते हैं, तो आप long shoes वगरा आशा probability नहीं है, according to me, तो यह काफी अच्छा है, study है, strong है, तो मैं यह recommend करूंगी कि बहुत ही अच्छा piece है, अगर आप एक सूरेक सर्च करें तो must go for it, उमीद करती हूँ आपको मेरा यह video अच्छा लगा, मिलते हमारे next video में, till then, bye bye, take care and thanks for watching.